आज दो टूक खरी खरी बात रूस और यूक्रेन के बीच बीते सात आठ महीने से चली आ रही खूनी जंग की, उस जंग की बात जिसने यूक्रेन को जीने के काबिल नहीं छोड़ा है और रूस बेवजह ही घर बैठे बैठाए एक नई मुसीबत में जा कूदा। दरअसल जल्दबाजी में रूस ने वही कर डाला जो उसे यूक्रेन के सामने अड़कर मौजूदा हालातों में कतई नहीं करना चाहिए था और America, ब्रिटेन व रूस के दुश्मन देश यानी नाटो गैंग जो चाहता था वही रूस ने कर डाला। इस बीच रूस ने यूक्रेन के चार हिस्सों को अपनी हदों में मिलाने की बीते शुक्रवार को घोषणा करके साबित कर दिया कि इन सात आठ महीने की लड़ाई में रूस ने क्या पाया और यूक्रेन ने अपना क्या कुछ खोया। जंग के इस दौर में अब तक रूस कई बार दुनिया को परमाणु हमले से सब हिसाब किताब बराबर कर लेने का आईना कई बार दिखा चुका है, मगर दुनिया उसकी बात गंभीरता से लेने को राजी नहीं है। चौबीस फरवरी सन दो हज़ार बाईस तक दुनिया तो ये भी मानने को राजी नहीं थी कि रूसी मिलिट्री यूक्रेन के सीने पर जाकर बम, बंदूक, गोला बारूद दागना शुरू कर देगी। लेकिन यह तो कुब्बत रूस के जिद्दी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की ही थी कि उन्होंने जो ठान लिया वो करके दिखा दिया और चौबीस फरवरी से ही नाटो गैंग में शामिल देश मक्कार America और घाघ ब्रिटेन अपने घरों की छतों पर बैठे रूस के हाथों यूक्रेन की तबाही होते देख रहे हैं। ऐसे में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की धमकियों का जवाब देते हुए अब पश्चिमी देशों के सैन्य संगठन यानी नाटो गैंग ने परमाणु युद्ध की चेतावनी दे डाली है। पुतिन ने शुक्रवार को क्रेमलिन में आयोजित एक कार्यक्रम में यूक्रेन के चार शहरों को रूस में मिलाने वाले दस्तावेजों पर हस्ताक्षर किए थे। उसी दौरान पुतिन ने जो भाषण दिया उसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है। अब इसी बीच नाटो गैंग की धमकियों से हालात और भी ज्यादा नाजुक से होते दिखाई देने लगे हैं। नाटो चीफ जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने कहा कि पुतिन के शर्मनाक कब्जे के बाद से नाटो को अब यूक्रेन को अपना अटूट समर्थन देने से कोई नहीं रोक सकता है। नाटो चीफ ने कहा कि पुतिन के हाल में उठाए गए इस घातक कदम ने दुनिया को परमाणु तबाही के एक कदम और करीब ला खड़ा किया है। स्टोल्टेनबर्ग ने यह बात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कही। उन्होंने आगे कहा कि पुतिन ने लाखों सैनिकों को लामबंद कर लिया है और अब अवैध रूप से यूक्रेनी क्षेत्रों पर रूस ने कब्जा भी कर लिया है। यह सब युद्ध शुरू होने के बाद से अब तक के सबसे अधिक तनाव का गवाह है। नाटो यूक्रेन की स्वतंत्रता, संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के लिए अपने समर्थन की खुली पुष्टि करता है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि हम यूक्रेन को अपने समर्थन को लेकर दृढ़ प्रतिज्ञ हैं, क्योंकि यूक्रेन तो रूसी हमले से अपना बचाव कर रहा है, जबकि रूस खतरनाक हमलावर के रूप में उभर कर सामने आया है। इसी बीच अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के बयान ने रूस के लिए आग में घी का काम कर डाला है, जिसमें जो बाइडेन ने कहा है कि America यूक्रेन को सैन्य सहायता प्रदान करना आगे भी निरंतर जारी रखेगा। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने आगे कहा कि यूक्रेन को खुद की रक्षा के लिए जिन उपकरणों की जरूरत महसूस होगी वे सब हमारा देश यानी America यूक्रेन को अब खुलेआम मुहैया कराना आगे भी जारी रखेगा।
रूस द्वारा हाल में ही यूक्रेन के चार अहम हिस्सों पर कब्जे को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि हम इन कदमों की निंदा करने और रूस को जवाबदेह ठहराने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से अपील करेंगे। यह बताना जरूरी है कि पुतिन ने बीते शुक्रवार को ही औपचारिक रूप से यूक्रेन के चार शहर डोनेस्क, लुहांस्क, खेरसॉन और जापोरिजिया का रूस में विलय कर लेने की आधिकारिक घोषणा कर दी। पुतिन यूक्रेन से कब्जाए इन चारों ही इलाकों की रक्षा सुरक्षा रूस द्वारा किए जाने के बाद भी खुले मन से ऐलान कर चुके हैं। रूसी राष्ट्रपति के इसी कदम को अब नाटो गैंग में शामिल देशों सहित पुतिन के दुश्मन अब परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की धमकी के रूप में देख रहे हैं। बीते शुक्रवार को दिए गए भाषण में पुतिन ने पश्चिम और खासकर America को निशाने पर लिया था। उन्होंने America को नरसंहार का आरोपी करार दिया और कहा कि दुनिया भर के देशों पर झूठे आरोप लगाकर हमले किए और लाखों लोगों को मार डाला। पुतिन ने कहा कि पश्चिमी देशों ने भारत को लूटा और अब उनकी नजर रूस को लूटने पर लगी हुई है। पुतिन ने रूस के पूर्ववर्ती नेताओं पर टिप्पणी करते हुए कहा कि उन्होंने America के बहकावे में आकर अपनी सामरिक शक्ति को कम करवा डाला था। पुतिन के भाषण के बाद अब नाटो प्रमुख और America के खुले बयान से यह तो साफ हो चुका है कि आने वाले दिनों में रूस, America, ब्रिटेन और यूक्रेन सहित नाटो गैंग में शामिल देशों के लिए हो रहे इशारे ठीक नहीं हैं। कौन किस पर भारी पड़ेगा, इस सवाल का जवाब भविष्य के गर्भ में ही छोड़ दीजिए। TV nine digital channel के लिए संजीव चौहान की रिपोर्ट।